ओम शांति। तेईस जनवरी 2023। अभी पढ़ेंगे प्यारे प्यारे मीठे मीठे शिव बाबा की मुरली। मीठे बच्चे, पवित्रता बिना भारत स्वर्ग बन नहीं सकता। तुम्हें श्रीमत है घर गृहस्थ में रहते पवित्र बनो, दोनों तरफ तोड़ निभाओ। प्रश्न, दूसरे सत्संगों व आश्रमों से यहाँ की कौन सी रस्म बिल्कुल न्यारी है? उत्तर, उन आश्रमों में मनुष्य जाकर रहते हैं, समझते संग अच्छा है, घर आदि का हंगामा नहीं है, एम ऑब्जेक्ट कुछ नहीं। परंतु यहाँ तो तुम मर्जीवा बनते हो, तुम्हें घर बार नहीं छोड़ा जाता। घर में रह तुम्हें ज्ञान अमृत पीना है, रूहानी सेवा करनी है, यह रस्म उन सत्संगों में नहीं है। ओम शांति। बाप बैठ बच्चों को समझाते हैं, क्योंकि बच्चे जानते हैं कि यहाँ बाप ही समझाते हैं, इसलिए घड़ी घड़ी शिव भगवानुवाच कहना भी अच्छा नहीं लगता। वह गीता सुनाने वाले कहेंगे कृष्ण भगवानुवाच, वह तो होकर गए हैं। कहते श्री कृष्ण ने गीता सुनाई थी, राजयोग सिखाया था। यहाँ तो तुम बच्चे समझते हो शिव बाबा हमको राजयोग सिखला रहे हैं, और कोई सत्संग नहीं जहाँ राजयोग सिखाते हो। बाप कहते हैं मैं तुमको राजाओं का राजा बनाता हूँ, वह तो सिर्फ कहेंगे कृष्ण भगवानुवाच मन मना भव। कब कहा था? तो कहते हैं पाँच हज़ार वर्ष पहले, वह कोई कहते हैं क्राइस्ट से तीन हज़ार वर्ष पहले। दो हज़ार वर्ष नहीं कहते, क्योंकि एक हज़ार वर्ष जो बीच में है उसमें इस्लामी बौद्धि आए, तो क्राइस्ट से तीन हज़ार वर्ष पहले सतयुग सिद्ध हो जाता है। हम कहते हैं आज से पाँच हज़ार वर्ष पहले गीता सुनाने वाला भगवान आया था और आकर देवी देवता धर्म स्थापन किया था। अब पाँच हज़ार वर्ष बाद फिर से उनको आना पड़े। यह है पाँच हज़ार वर्ष का चक्र। बच्चे जानते हैं कि यह बाप इस द्वारा समझा रहे हैं। दुनिया में तो अनेक प्रकार के सत्संग है जहाँ मनुष्य जाते हैं, कोई आश्रम में जाकर रहते भी है तो उसको ऐसे नहीं कहेंगे कि माता पिता पास जाए जन्म लिया व उनसे कोई वर्षा मिलता है, नहीं, सिर्फ वह संग अच्छा समझते हैं। वहाँ घर आदि का कोई भी हंगामा नहीं होता है। बाकी एम ऑब्जेक्ट तो कुछ भी नहीं है। यहाँ तो तुम कहते हो हम माता पिता के पास आए हैं, यह तुम्हारा मर्जी व जन्म। वह लोग बच्चे को एडॉप्ट करते हैं तो वह जाकर उनका घर बसाता है। यहाँ वह रस्म नहीं है कि पियर घर ससुर को छोड़ यहाँ आकर बैठे, यह हो नहीं सकता। यहाँ तो गृहस्थ में रहते कमल फूल समान रहना है। कुमारी है व कोई भी है, उनको कहा जाता है घर में रह भोज, रोज ज्ञान अमृत पीने आओ।
नॉलेज समझकर फिर औरों को समझाओ, दोनों तरफ तोड़ निभाओ। गृहस्थ व्यवहार में भी रहना है, अंत तक दोनों तरफ निभाना है। अंत में यहाँ रहे या वहाँ रहे, मौत तो सभी का आना है। कहते हैं राम गयो रावण गयो, तो ऐसे नहीं कि सभी को यहाँ आकर रहना है। यह तो निकलते तब है जब विष के लिए उनको सताया जाता है। कन्याओं को भी रहना घर में है, मित्र संबंधियों को सर्विस करनी है। सोशल वर्कर तो बहुत है, गवर्नमेंट इतने सबको तो अपने पास रख नहीं सकती। वो अपने गृहस्थ व्यवहार में रहते हैं, फिर कोई ना कोई सेवा भी करते हैं। यहाँ तुमको रूहानी सेवा करनी है, गृहस्थ व्यवहार में भी रहना है। हाँ, जब विकार के लिए बहुत तंग करते हैं तो आकर ईश्वरीय शरण लेते हैं। या विष के कारण बच्चियाँ मार बहुत खाती है और कहा भी यह बात नहीं है। यहाँ तो पवित्र रहना पड़ता है। गवर्नमेंट भी पवित्रता चाहती है, परंतु गृहस्थ व्यवहार में रहते पवित्र बनाने की ताकत ईश्वर में ही रहती है। समय ऐसा है जो गवर्नमेंट भी चाहती है कि बच्चे जास्ती पैदा न हो, क्योंकि गरीबी बहुत है, तो चाहत है भारत में पवित्रता हो, बच्चे कम हो। बाप कहते हैं बच्चे पवित्र बनो तो पवित्र दुनिया के मालिक बनेंगे। ये बात उन्हों की बुद्धि में नहीं है। भारत पवित्र था, अभी अपवित्र है। सभी आत्माएं खुद भी चाहती है कि पवित्र बने, या दुख बहुत है। तुम बच्चे जानते हो कि पवित्रता बिगर भारत स्वर्ग हो नहीं सकता। नरक में है ही दुख, अब तो और कोई चीज़ नहीं। जैसे गरुड़ पुराण में दिखाते वैतरणी नदी है जिसमें मनुष्य गोते खाते हैं, ऐसे तो कोई नदी है नहीं जहाँ सजाए खाते हो। सजाए तो गर्भ जेल में मिलती है, सतयुग में तो गर्भ जेल होता नहीं है जहाँ सजाए मिले, गर्भ महल होता है। इस समय सारी दुनिया जीती जागती नरक है, जहाँ मनुष्य दुखी रोगी है, एक दो को दुख देते रहते हैं। स्वर्ग में यह कुछ होता नहीं है। अब बाप समझाते हैं मैं तुम्हारा बेहद का बाप हूँ, मैं रचिता हूँ, तो जरूर स्वर्ग नई दुनिया रचूंगा। स्वर्ग के लिए आदि सनातन देवी देवता धर्म रचूंगा। कहते तुम माता पिता कलप कलप ये राजयोग सिखाया था। ब्रह्मा द्वारा बैठ सभी वेदों शास्त्रों के आदि मध्य अंत का राज समझाते हैं। बिल्कुल अनपढ़ को बैठ पढ़ाते हैं। तुम कहते थे ना, हे भगवान आओ, पति तो वहाँ जा न सके तो पावन बनाने के लिए उनको जरूर आना यहाँ पड़े। तुम बच्चों को याद दिलाते हैं कि कल पहले भी तुमको राजयोग सिखाया था। पूछा जाता है कि आगे कभी यह नॉलेज ली है, तो कहते हैं हाँ, पाँच हज़ार वर्ष पहले हमने यह ज्ञान लिया था। यह बातें है नहीं, नया युग नया धर्म फिर से स्थापन होता है। सिवाय ईश्वर के यह दैवी धर्म कोई स्थापन कर नहीं सकता। ब्रह्मा विष्णु शंकर भी कह ब्रह्मा, विष्णु, शंकर भी नहीं कर सकते, क्योंकि वह देवताएँ स्वयं रचना है। स्वयं का रचिता माता पिता चाहिए। तुमको सुख घनेरे भी यहाँ चाहिए। बाप कहते हैं, रचता मैं भी हूँ, तुमको भी ब्रह्मा मुख द्वारा मैंने रचा है। मैं मनुष्य सृष्टि का बीज रूप हूँ। भल कोई कितना भी बड़ा साधु संत आदि हो, परंतु किसके भी मुख से ऐसे नहीं निकलेगा। यह है गीता के अक्षर, परंतु जिसने कहा है वही कह सकता है, दूसरा कोई कह न सके। सिर्फ फर्क यह है कि निराकार के बदले श्री कृष्ण को भगवान कह देते हैं। बाप कहते हैं, मैं मनुष्य सृष्टि का बीजरूप परमधाम में रहने वाला निराकार परमात्मा हूँ। तुम भी समझ सकते हो, साकार मनुष्य तो अपने को बीजरूप कह न सके, ब्रह्मा विष्णु शंकर भी नहीं कह सकते हैं। यह तो जानते हैं कि सबको रचने वाला शिव बाबा है, मैं देवी धर्म की स्थापना कर रहा हूँ, ऐसे कहने की भी कोई में ताकत नहीं है। भल अपने को श्री कृष्ण कहलाए, ब्रह्मा कहलाए, शंकर कहलाए, बहुत अपने को अवतार भी कहलाते हैं, परंतु है सब झूठ। या आकर जब सुनेंगे तो समझेंगे बरोबर बाप तो एक है, अवतार भी एक है। वह कहते हैं मैं तुमको साथ ले जाऊंगा, ऐसे कहने की भी कोई में ताकत नहीं है। पाँच हजार वर्ष पहले भी गीता के भगवान शिव बाबा ने कहा था, जिसने ही आदि सनातन धर्म की स्थापना की थी, वही अब कर रहे हैं। गाया हुआ भी है, मच्छर सदृश आत्माएं गई, तो बाप गाइड बन सभी को आए लिबरेट करते हैं। अब कलयुग का अंत है, उसके बाद सतयुग आना है, तो जरूर आकर पवित्र बनाए, पवित्र दुनिया में ले जाएगा। गीता में कुछ न कुछ अक्षर है, समझते हैं। इस धर्म के लिए शास्त्र तो चाहिए ना, तो गीता शास्त्र बैठ बनाया है। सर्वशास्त्र में शिरोमणि नंबर वन मात माता, परंतु नाम बदल दिया है। बाप जो इस समय एक्ट करते हैं वह थोड़े द्वापर में लिखेंगे, गीता फिर भी वही निकलेगी। ड्रामा में यही गीता नूंदी हुई है। जैसे बाप फिर से इस मनुष्य को देवता बनाते हैं, वैसे शास्त्र भी बाद में कोई फिर से बैठ लिखेंगे। सतयुग में कोई शास्त्र नहीं होगा। बाप सारे चक्र का राज बैठ समझाते हैं। तुम समझते हो हमने यह चौरासी जन्मों का चक्र पूरा किया। आदि सनातन देवी देवता धर्म वाले ही मैक्सिमम चौरासी जन्म लेते हैं। बाकी मनुष्यों की तो बात में बाकी मनुष्य की तो बाद में वृद्धि होती है, वह थोड़े इतने जन्म लेंगे। बाप इस ब्रह्मा मुख से बैठ समझाते हैं। ये जो दादा है जिसका हमने तन लोन लिया है, वह भी अपने जन्मों को नहीं जानते थे। यह है व्यक्त प्रजापिता ब्रह्मा, वह है अव्यक्त। है तो दोनों एक। तुम भी इस ज्ञान से सूक्ष्म वतनवासी फरिश्ते बन रहे हो। सूक्ष्म वतनवासियों को फरिश्ता कहते हैं क्योंकि हड्डी मांस नहीं है। ब्रह्मा विष्णु शंकर को भी हड्डी मांस नहीं है, फिर उन्हों के चित्र कैसे बनाते हैं? शिव का भी चित्र बनाते हैं है तो वह स्टार, उनका भी रूप बनाते हैं। ब्रह्मा विष्णु शंकर तो सूक्ष्म है, जैसे मनुष्य को बनाते हैं वैसे शंकर का तो बना न सके, क्योंकि उनका हड्डी मांस का शरीर तो है नहीं। हम तो समझाने के लिए ऐसे स्थूल बनाते हैं, परंतु तुम भी देखते हो कि वह सूक्ष्म है। अच्छा, मीठे मीठे सिखी लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते बाबा नमस्ते। रात्रि का क्लास है। मनुष्य दो चीज़ को जरूर चाहते हैं, एक है शांति, दूसरा है सुख। विश्व में शांति व अपने लिए शांति, विश्व पर सुख व अपने लिए सुख चाह रहती है। मनुष्य को तो पूछना होता है कि अभी अशांति है तो जरूर कब शांति हुई होगी, परंतु वह कब कैसे होती है, अशांति क्यों हुई है, यह कोई को पता ही नहीं है, क्योंकि घोर अंधियारे में है। तुम शांति और सुख के लिए सबको बहुत अच्छा रास्ता बताते हो तो सुनकर उन्हें खुशी होती है, लेकिन जब सुनते हैं पावन भी बनना है तो डंडे पड़ जाते हैं। यह विकार है सभी का दुश्मन और फिर सभी का प्यारा है। इसको छोड़ने में हृदय विदरण होता है। नाम भी है विष, फिर भी छोड़ते नहीं है। तुम कितना माथा मारते हो फिर भी हार खा लेते हैं। सारी पवित्रता की ही बात है, इनमें बहुत फेल होते हैं। कोई कन्या को देखा तो आकर्षण होती है, क्रोध व लोभ, क्रोध व लोभ व मोह की आकर्षण नहीं होती है। काम महाशत्रु है, इन पर जीत पाना महावीर का काम है। देह अभिमान के बाद पहले काम ही आता है, इन पर जीत पानी है। जो पवित्र है उनके आगे अपवित्र कामी मनुष्य नमन करते हैं, कहते हैं हम विकारी आप निर्विकारी, ऐसे नहीं कहते हम क्रोधी लोभी। सारी बात विकार की है। शादी करते ही है विकार के लिए, यह फूरना रहता है। माँ बाप को बड़े हो तो पैसा भी देंगे, विकार में भी जाएंगे, फिर विकार में न जाए तो झगड़ा मच जाए। तुम बच्चों को समझाना होता है, यह देवताएं संपूर्ण निर्विकारी थे। तुम्हारे पास एम ऑब्जेक्ट सामने है। नर से नारायण राजाओं का भी राजा बनना है। चित्र सामने है, इनको इसको सत्संग नहीं कहा जाता है, यह पाठशाला है। सच्चा सत्संग सच्चे बाप के साथ तब हो जब सन्मुख राजयोग सिखावे। सत का संग चाहिए, वही गीता का ज्ञान देते हैं, अर्थात राजयोग सिखलाते हैं। बाप कोई गीता सुनाते नहीं है। मनुष्य समझते नाम है गीता पाठशाला तो जाकर गीता सुने, इतनी कशिश होती है। सच्ची गीता पाठशाला है जहाँ एक सेकंड में सदगति, हेल्थ, वेल्थ और हैप्पीनेस मिलती है। तो पूछे सच्ची गीता पाठशाला क्यों लिखते हो? सिर्फ गीता पाठशाला लिखना कॉमन हो जाता है।
सच्ची अक्षर पढ़ने से खेच हो सकती है, शायद झूठी भी है तो सच्ची अक्षर जरूर लिखना पड़े। पावन दुनिया सतयुग को, पतित दुनिया कलयुग को कहा जाता है। सतयुग में यह पावन थे, कैसे बने सो सिखलाते हैं। बाप ब्रह्मा द्वारा पढ़ाते हैं, नहीं तो नहीं तो पढ़ाएंगे कैसे? यह यात्रा समझेंगे वही जिन्होंने कल्प पहले समझा है। भक्ति मार्ग में दुबन में फंसे हुए हैं। भक्ति मार्ग के दुबन में फंसे हुए हैं। भक्ति का भपका बहुत है, यह तो कुछ भी नहीं है, सिर्फ स्मृति में रखो। अभी वापस जाना है, पवित्र बनकर जाना है, इसके लिए याद में रहना है। बाप जो स्वर्ग का मालिक बनाते हैं उनको याद नहीं कर सकते। मुख्य बात यह है। सभी कहते हैं इसमें ही मेहनत है। बच्चे भाषण तो अच्छा करते हैं, परंतु योग में रहकर समझाए तो असर भी अच्छा होगा। याद में तुमको ताकत मिलती है। सतोप्रधान बनने से सतोप्रधान विश्व के मालिक बनेंगे। याद को निष्ठा कहेंगे क्या? याद को निष्ठा कहेंगे क्या? हम आधा घंटा निष्ठा में बैठे, यह रॉन्ग है। बाप सिर्फ कहते हैं याद में रहो, सामने बैठ सिखलाने की दरकार नहीं है। बेहद का बाप को बहुत लव से याद करना है, क्योंकि बहुत खजाना देते हैं। याद से ही खुशी का पारा चढ़ा चढ़ना चाहिए, अतीन्द्रिय सुख फील होगा। बाप कहते हैं तुम्हारी यह लाइफ बहुत वैल्यूबल है, इनको तंदुरुस्त रखना है। जितना जिएंगे उतना खजाना लेंगे। खजाना पूरा तब मिलेगा जबकि हम सतोप्रधान बन जाएंगे। मुरली में भी बे बल होगा, तलवार में जोहर होता है ना, तुम्हारे में भी याद का जोहर पड़े तब तलवार तीखी हो। ज्ञान में इतना जोहर नहीं है, इसलिए किसी को इसीलिए किसी को असर नहीं होता है। फिर उनके कल्याण के लिए बाबा को आना है। जब तुम याद में जोहर भरेंगे तो फिर विमान तो फिर विद्वान आचार्य आदि को अच्छा तीर लगेगा। इसलिए बाबा कहते हैं चार्ट रखो। कई कहते हैं बाबा को बहुत याद करते हैं परंतु मुख नहीं खुलता है। तुम याद में रहो तो विकर्म विनाश होंगे। अच्छा बच्चों को गुड नाइट। धारणा के लिए मुख्य सार, घर में रहते भी रूहानी सेवा करनी है, पवित्र बनना और बनाना है। दूसरी पॉइंट, इस जीते जी इस जीते जागते नरक में रहते हुए भी बेहद के बाप से स्वर्ग का वर्षा लेना है, किसी को भी दुख नहीं देना है। वरदान, अपनी सर्व विशेषताओं को कार्य में लगाकर उनका विस्तार करने वाले सिद्धि स्वरूप भव। जितना जितना अपनी विशेषताओं को मनसा सेवा व वाणी और कर्म की सेवा में लगाएंगे तो वही विशेषता विस्तार को पाती जाएगी। सेवा में लगाना अर्थात एक बीज से अनेक फल प्रकट करना। इस श्रेष्ठ जीवन में जो जन्म सिद्ध अधिकार के रूप में विशेषताएं मिली है उनको सिर्फ बीज रूप में नहीं रखो, सेवा की धरनी में डालो तो फल स्वरूप अर्थात सिद्धि स्वरूप का अनुभव करेंगे।
स्लोगन है, विस्तार को न देख सार को देखो और स्वयं में समा लो, यही तीव्र पुरुषार्थ है। विस्तार को न देख सार को देखो और स्वयं में समा लो, यही तीव्र पुरुषार्थ है। अच्छा, ओम शांति शांति शांति। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। Thank you Baba, thank you.